आप देख रहे हैं subject go, ये है Microsoft Word 2021 का पार्ट 18 यानी कि पार्ट 18। इस वीडियो में हम सीखेंगे Microsoft Word में Text, Number, Line और Paragraph में border लगाना। Border आप कैसे लगा सकते हैं, अलग अलग कलर में border लगाना हो तो कैसे लगा सकते हैं, border हटाना हो तो कैसे हटा सकते हैं। तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं जो है एक डम्मी Text ले लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इक्वल आर ए एन डी और ब्रैकेट ऑन, और यहाँ पे मैं एक Paragraph ले लेता हूँ जिसमें Line होगा थ्री और ब्रैकेट क्लोज और एंटर। ये आ गया Paragraph. उसके बाद अब यहाँ पे सेलेक्ट करूँगा मैं फर्स्ट Line, ये मैंने फर्स्ट Line सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद मैं चाहता हूँ कि इसके चारों साइड एक border लग जाए। तो border लगाने के लिए आप यहाँ पे जाएंगे, होम टैब में क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे जाएंगे Paragraph ग्रुप में और ये है आपका border. तो यहाँ पे क्लिक करेंगे आप, ये जो डाउन एरो देख रहे हैं इस पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे बहुत सारे border के स्टाइल मिलते हैं आपको। तो यहाँ पे आपको देखना है और पढ़ना है कि किस तरह का लिखा हुआ है और कैसा यहाँ पे प्रीव्यू है। तो यहाँ पे देखेंगे आपको मिलता है एक आउटसाइड border. आउटसाइड का मतलब होता है बाहर, चारों तरफ बाहर बाहर ये कवर करेगा। तो ये है आउटसाइड Borders, इस पे आप क्लिक कर देंगे तो देखेंगे Line के चारों साइड में यहाँ पे border लग चुका है, आउटसाइड border है। उसके बाद मैं फिर से यहाँ पे एंटर करके एक Paragraph और ले रहा हूँ मैं यहाँ पे equal R N D bracket on, ये मैंने एक थोड़ा सा बड़ा Paragraph ले लिया। मैं चाहता हूँ कि ये Paragraph पूरे एक border के अंदर हो जाए, तो उसके लिए पूरा ये Paragraph जो है इसे आप सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे होम टैब में जाएंगे, Paragraph ग्रुप में यहाँ पे border ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मिलता है आपको आउटसाइड border. अगर आप ये लगा देते हैं ऑल border तो इसमें भी इसी तरह से हो जाएगा, लेकिन इसमें जो है अलग अलग Line में भी हो सकता है। ये है आउटसाइड border, इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये देखेंगे border लग गया। अब फिर से यहाँ पे जाएंगे और जाने के बाद आप जो है यहाँ पे जाएंगे, देखेंगे यहाँ पे और भी ऑप्शन है जैसे कि border एंड शेडिंग्स, ठीक है। तो इस पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये आपसे कहता है कि यहाँ पे अलग अलग तरह के border लगा सकते हैं। अब यहाँ पे प्रीव्यू आपको शो कर रहा है, देखिए अगर ये चारों ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो border हट जाएगा। जैसे मैं चाहता हूँ ऊपर से border हट जाए तो मैं इस पर क्लिक कर दूंगा तो ऊपर से border हट जाएगा, लेकिन मैं अभी लगे रहने दूंगा। इस पर क्लिक कर दिया मैंने। यहाँ पे है कलर, कलर में है ऑटोमेटिक, तो ऑटोमेटिक कलर कौन सा होता है, ब्लैक होता है। तो ये यहाँ पे मैं चेंज करूंगा, मुझे चाहिए यहाँ पे ब्लू, ये मैंने ब्लू सेलेक्ट किया। और विद, विद का मतलब है कि border का मोटाई कितना चाहिए, कितना मोटा border हो, तो उसके लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे आप और चुनेंगे कि आपको कितना मोटा चाहिए। मुझे इतना मोटा चाहिए, ये जो आ रहा है यहाँ पे ये टू, ज़्यादा मोटा अच्छा नहीं लगेगा इसलिए मैंने ये चुना। और ये यहाँ पे Paragraph है तो Paragraph ही रहने देना है आपको, जो ये डिफॉल्ट ले रहा है यहाँ पे। उसके बाद ये लेने के बाद यहाँ पे देखेंगे तो ये border ऑप्शन में देखेंगे यहाँ पे और भी ऑप्शन है, जैसे कि नन। नन मीन्स आपको पता है कि यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो border नहीं लगेगा, हट जाएगा। बॉक्स मिस है कि border लग चुका है, अगर आप यहाँ पे शैडो पे क्लिक कर देंगे तो border भी लग जाएगा और थोड़ा सा शैडो भी यहाँ पे हो जाएगा। एक होता है पेज border, पेज के चारों साइड border लगाते हैं। उसके बाद एक होता है शेडिंग। तो ये ऑप्शन तो हम आगे सीखेंगे, अभी यहाँ पे सीख रहे हैं border. तो यहाँ पे ये सेटिंग करने के बाद करेंगे ओके, तो देखेंगे यहाँ पे border जो है यहाँ पे आया नहीं है, अभी सेलेक्ट करेंगे फिर से और यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे करेंगे आउटसाइड border. तो देखिए border अब जो है यहाँ पे चेंज हो गया, ब्लू में हो गया और border थोड़ा सा मोटा भी हो गया। तो इस तरह से आप जो है border लगा सकते हैं। अगर आप किसी Line पे लगाना चाहें तो Line पे भी मैंने आपको बता दिया, और अगर आप इस तरह से लगाना चाहें तो इस तरह से भी लगा सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे इसे अभी यहाँ पे रिमूव कर रहा हूँ, हटा दे रहा हूँ मैं इसे। और इसे हटाने के बाद मैं यहाँ पे लूँगा equal L O R M lorem function से मैं यहाँ पे कुछ Text ले रहा हूँ। तो यहाँ पे देखेंगे ये border बाय डिफ़ॉल्ट आ रहा है। मैं यहाँ पे क्लिक करके ये border हटाना कैसे वो मैं बता रहा हूँ आपको। अगर इस तरह से border आ रहा है और border आपको नहीं चाहिए तो सिंपल वही काम करना है आपको, जहाँ से border आपने लगाया वहीं से इसे हटा भी सकते हैं। सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जाना है। यहाँ पे जाने के बाद आप सिंपल यहाँ पे देखेंगे एक ऑप्शन मिलता है आपको नो border का, तो यहाँ पे क्लिक कर देना है नो border. तो border यहाँ पे हट चुका है। ठीक, यहाँ पे देखेंगे तो border हमने यहाँ पे क्लिक कर दिया नो border, तो border यहाँ पे हट गया, लेकिन border यहाँ पे अभी भी शो कर रहा है। तो इसे यहाँ पे हटाते हैं, सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ जाएंगे, यहाँ पे जाने के बाद जाएंगे border एंड शेडिंग, इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे कर देना है नन पे क्लिक और करेंगे ओके। और अगर फिर भी यहाँ पे border नहीं हट रहा है तो आपको क्या करना है कि ये फॉर्मेटिंग यहाँ पे अप्लाई हो गया है तो फॉर्मेटिंग भी हटाना है। तो फॉर्मेटिंग कैसे हटाते हैं तो उसके लिए यहाँ पे ऑप्शन होता है, होम टैब में जाएंगे, फॉन्ट ग्रुप में यहाँ पे देखेंगे ये है फॉर्मेटिंग रिमूव करने का ऑप्शन, यानी कि क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। तो यहाँ पे क्लिक करके हटा देंगे या अपने कीबोर्ड से इसका शॉर्टकट की दबाएंगे कंट्रोल के साथ स्पेस, तो देखेंगे यहाँ पे ये हट गया। तो इस तरह से ही आप देखेंगे तो ये जो Paragraph है मेरे पास, इसमें बहुत गैप है बीच बीच में, तो मैं इसे सेलेक्ट करूंगा और सेलेक्ट करने के बाद मैं चाहता हूं कि इसको जो अलग अलग सभी Line को, सभी Paragraph को अलग अलग border में कर दूं। तो border में करने के लिए मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पे जाके मैं करूंगा ऑल border. तो ऑल border का मतलब यही होता है कि ये जो है अलग तरीके से पूरा जो है सबको border के अंदर इसने कर दिया। तो इस तरह से आप भी कर सकते हैं। उसके बाद Number अगर आपने लिख रखा है, जैसे इस तरह से Number वन टू थ्री या इस तरह से है Number आपका वन टू थ्री फोर फाइव इस तरह से, तो इस Number को भी आप सेलेक्ट कर लेंगे और इसे भी border में कर सकते हैं। यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे ऑल border कर देंगे। तो ऑल border के अंदर देखेंगे तो इस तरह से ये border के अंदर आ गया। और border का कलर कैसे बदलना है वो तो आप समझ चुके हैं कि सेलेक्ट करेंगे आप और सेलेक्ट करने के बाद आपको जो है कलर करने का ऑप्शन यहाँ पे मिलता है, border एंड शेडिंग। इसमें जाके यहाँ पे लेंगे आप कलर, कलर में ये ऑटोमेटिक है, यहाँ पे मैं ग्रीन चुनूंगा और border अगर मोटा या पतला करना है तो यहाँ से चुन लेंगे आप और यहाँ पे कर देंगे आप ओके। तो ये border यहाँ पे सेट हो जाएगा। मैं यहाँ पे थोड़ा सा शैडो भी कर देता हूँ, ये शैडो हो जाएगा border में, तो मैंने किया ओके। तो देखेंगे border भी आ गया और यहाँ पे शैडो भी हो गया, लेकिन ये यहाँ पे ऑल border नहीं है तो मैं इसको जो है फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ।
ये जितने Number है मैंने इसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे जाके ऑल border करूँगा मैं, ऑल border. तो देखेंगे ऑल border भी हो गया और border में शेडिंग भी है। तो इस तरह से इस ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं आप। एक इसी में ऑप्शन होता है ड्रॉ टेबल, यानी कि टेबल बना सकते हैं आप। तो इस वीडियो में इतना ही। इसी तरह की और भी नए वीडियो देखने और सीखने के लिए subject go चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए और देखते रहिए subject go और सीखते रहिए।